बच्चों, आप ज़रा मुझे ये बताइए कि आपको सबसे अच्छा ऋतु कौन सा लगता है? कौन सी ऋतु आपको सबसे अच्छी लगती है? पहले तो आप ये बताइए कि आपको ऋतु कितने हैं, कौन से हैं वो पता है क्या? जैसे कि शरद ऋतु, हेमंत ऋतु, शीत ऋतु, वसंत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु और वर्षा ऋतु। ये सारी हमारी ऋतुएँ हैं। इन सभी ऋतुओं में आपको सबसे अच्छी ऋतु कौन सी लगती है? जी, मुझे पता है मैक्सिमम बच्चों को वर्षा ऋतु ही सबसे ज़्यादा पसंद होगी, क्योंकि वर्षा ऋतु में बारिश में भीगने का मज़ा ही कुछ और होता है। ग्रीष्म ऋतु में हम गर्मी से बेहाल होते हैं, परेशान होते हैं, बेचैन होते हैं पसीने से, और हम इंतज़ार करने लगते हैं कि कब काले घने बादल आकाश में दिखाई देने लगे और कब बारिश शुरू हो जाए। बच्चों, हमसे भी ज़्यादा वर्षा का इंतज़ार जो होता है ना, वो किसान को होता है। किसान की आंखें निरंतर आसमान की ओर तक ताकती रहती है कि कब काले बादल दिख जाए और कब बारिश हो जाए, क्योंकि बारिश से ही, बारिश के वर्षा के पानी से ही वो अपने खेतों को सींचता है। तो ये जो अनाज हम खाते हैं, वो अनाज किसान की मेहनत के बदौलत है और किसान मेहनत तभी कर पाएगा जब बारिश होगी, तभी वो धान अनाज बो पाएगा। तो बच्चों, इसी तरह सभी ऋतुएं वैसे तो बहुत ज़रूरी है हमारी लाइफ में, हमारे जीवन के लिए पृथ्वी पर सभी ऋतुओं का एक समान स्थान है, लेकिन वर्षा का स्थान और वर्षा ऋतु कुछ अलग ही महत्वपूर्ण है। उसका स्थान हमारे जीवन में कुछ अलग ही होता है। हम बहुत खुश हो जाते हैं बारिश के दिनों में, और खास करके बच्चे। तो ये जो बादल है, ये प्रकृति है। प्रकृति में सूरज, चांद, पेड़ पौधे, पंछी, बादल, ये सभी है ना बच्चों, हमसे कुछ ना कुछ ज़रूर सिखाते, हमें कुछ ना कुछ संदेश ज़रूर देते। हम उनसे हमेशा कुछ न कुछ सीखते रहते हैं। सिर्फ हमें अपनी आंखें खोलकर उनके सभी कार्यों को ध्यान से देखने और समझने की ज़रूरत है कि क्या हमें कौन सी प्रकृति की चीज़ हमें क्या सिखा रही है। जैसे कि ये बादल हमें क्या सिखा रहे हैं, वो हम इस कविता द्वारा देखेंगे। तो कविताओं की श्रृंखला में बच्चों शुरू करते हैं आज की कविता Badal Sa Ban Jao.
नन्हे बच्चों, बादल को तुमने देखा होगा। नन्हे बच्चों, बादल को तो तुमने देखा होगा, परंतु कभी क्या तुमने सोचा क्या क्या इन्होंने भोगा? बादल को तो तुमने देखा ही होगा बच्चों, लेकिन कवि हमसे सवाल पूछ रहा है कि क्या तुमने इस बादल ने क्या क्या भोगा होगा? ये जो काले बादल आकाश में दिखाई दे रहे हैं और जो बारिश का पानी बरसा रहे हैं हमारे लिए, उन्होंने क्या क्या भोगा होगा? क्या कभी तुमने इसके बारे में सोचा है? ऐसा सवाल कवि हमसे कर रहे हैं। सबकी आंखें इन पर रहती और मानो कहती, आओ वर्षा आओ, गर्मी से सूखी धरती के तनमन को नहलाओ। कवि कह रहे कि सबकी आंखें इन पर टिकी रहती है। जब हम गर्मी से परेशान हो जाते हैं, जब गर्मी से तपती धरती को वर्षा आने पर राहत मिलती है, वो धरती भी इसका इंतज़ार करती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये ये जो बादल है वो क्या भोग कर उन पर क्या गुजरती है, जिसके बाद वो हमारे लिए ठंडा ठंडा जल, बारिश की बूंदें ला पाते हैं और हमारे तन मन को नहलाते हैं। बादल जब पानी देता तब धरती देती खाना, कलकल करती नदियां बहती, पक्षी गाते गाना। तो बादल जब वर्षा बारिश बरसाते हैं, बादलों से जो पानी आता है, उसके बाद ही उसके बाद ही किसान अनाज बो पाता है और धरती हमें खाना दे पाती है। और नदियां भी कलकल करती बहती है, क्योंकि बरसात के पानी से ही नदियां भर भर कर बहने लगती है, पक्षी गाना गाने लगते हैं। तपकर सूरज की गर्मी से बादल ऊपर जाते, अपने जीवन रस को देकर मोती ये बरसाते। तो आपने वाटर साइकिल पढ़ाई है कि जब समुंदर का पानी तो सूरज की तेज धूप से गर्म होकर भाप बनकर ऊपर आकाश में चला जाता है और फिर उसके ऊपर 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 बनकर बादल बन जाते हैं और फिर वो बादल जब काले बनते हैं तब उसमें पानी भर जाता है। तो इस तरह से वो सूरज की गर्मी को सहते हैं, सूरज की तपन को सहते हैं, फिर भाप बनते हैं, वो पानी जलकर भाप बनता है और फिर ऊपर जाकर वो बादल बन जाते हैं और जीवन रस मतलब अमृत मतलब पानी को धरती पर बरसाते हैं अपनी कुर्बानी देकर। अपनी कुर्बानी कर देखो कैसा नाम कमाया, अमृत बूंद बना है बादल प्यार सभी का पाया। तो इस तरह से पानी को हम अमृत कहते हैं ना, तो अमृत की बूंदें बरसाते हैं और इसीलिए सभी को वो प्यारे हैं। निस्वार्थ भाव से अपना त्याग करते हैं, पानी का वो लोगों के लिए त्याग करते हैं। अपना कुछ देकर देखो तुम घाटा कभी ना खाओगे, एक अकेले दोगे लेकिन शत शत कर पाओगे। क्या कह रहे हैं कवि कि तुम भी बच्चों इन बादलों की तरह कभी कुछ त्याग कर देख देखो, कुछ देकर देखो किसी को, कुछ त्याग करके देखो, तुम्हें उसमें जरूर खुशी प्राप्त होगी। उससे तुम्हारा कोई घाटा, कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि तुम्हें खुशी मिलेगी, परमार्थ की खुशी मिलेगी। स्वार्थ से ऊपर उठकर कवि कह रहे परमार्थ की तरफ बढ़ो। परमार्थ मतलब बच्चों दूसरों के लिए कुछ करने की भावना, अपने स्वार्थ को, अपने मतलब को त्याग कर किसी और के लिए खुद परेशानी उठाकर किसी और के लिए कुछ करने की भावना, वो है परमार्थ की भावना। तो ये तुम करके देखो, इसमें तेरा आपका कोई भी नुकसान नहीं है, आपको इसमें कोई घाटा नहीं आने वाला। लेकिन तुम एक दोगे लेकिन शत शत उसके बदले में बहुत कुछ पाओगे। एक अच्छा कार्य करोगे उसके बदले में बहुत प्यार पाओगे, आशीर्वाद पाओगे। और इसीलिए बच्चों इस कविता में कवि हमें कह रहे हैं Badal Sa Ban Jao, परोपकारी बादल जैसे। ये पूरी सृष्टि ही, ये धरती जो है, मैंने अभी समझा, प्रकृति में, सृष्टि में ये जो सूरज, चांद या पेड़, पेड़ों को बच्चों जब फल लगते हैं तब उन्हें पत्थर मार मार कर लोग फल प्राप्त करने के लिए पेड़ों को पत्थर मारते हैं, पत्थर मारकर फल गिराते हैं। लेकिन फिर भी ये पेड़ जो है वो हमें फल देते हैं, फूल देते हैं, छाया, छांव देते हैं। तो ये देने का कार्य हमें सृष्टि, प्रकृति सिखाती है, है ना बच्चों। नदियों का मीठा मीठा जल लोगों के काम आता है, खेती के काम आता है, पानी पीने के काम आता है। सूरज पूरा दिन हमें रोशनी देता है, जिसकी वजह से पेड़ खाना बना पाते हैं अपना, है ना। तो इसी तरह प्रकृति की हर चीज, प्रकृति सृष्टि में जो जो हमें मिला है प्रकृति से, वो सब कुछ हमें कुछ न कुछ सिखाने का काम करता है। बस जरूरत है हमें आंखें खोलकर उसे देखने की और देखकर उसका मतलब समझने की। तो बच्चों जब स्कूल खुलेगी और हम सब मिलेंगे तब आप मुझे बताओगे कि आपने प्रकृति की कौन-कौन सी चीज़ों से क्या-क्या सीखा। तो आज के बाद थोड़ा नोटिस कीजिए कि प्रकृति की हर चीज़ हमें क्या सिखाती है, है ना बच्चों। तो इस पाठ के साथ ही आपको अभ्यास के लिए कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं। तो जहाँ, अ, वर्कबुक, वर्कबुक है तो यहाँ पर कुछ जगह है, जिन प्रश्नों के लिए यहाँ पर जगह है वहाँ आप लिखोगे, एमसीक्यू करोगे।
वन लाइन आंसर्स लिखोगे और ब्रीफ जो है वो आप हिंदी नोटबुक में लिखोगे। ठीक है बच्चों? कविता की पंक्तियाँ पूरी करोगे। और जैसे मैंने पहले कहा है, हिंदी नोटबुक में सबसे पहले आप शब्दार्थ लिखोगे, उसके बाद डिक्टेशन लिखोगे और उसके बाद क्वेश्चन आंसर लिखोगे। ठीक है बच्चों? धन्यवाद।